सब्सक्राइब करिए टूड़े स्पोर्ट टिप्स चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटस्ट बिजनस और टेक्नलोजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए नमस्कार दोस्तों मैं कुलोवन तो रास विगा सुपागत है आपके बरी चलने टूड़े स्पोर्ट टिप्स पर दोस्तों आज हम बात करने जा रहे हैं कि इगनू क्या है कैसे आप इगनू के अंदर एडिविशन लेकर अपने केरियों चाहिए तक लेकर जा सकते हैं आज दोस्तों इगनू ओपन उनिविश्टी के अंदर दोसों से ज़्यादा कोर्सेज अविलेबल है जो कि आप कर सकते हैं और इगनू के जो एक्जाम होते है वो ओपन तरीके सेना उसको लिये जाते हैं इसके अंदर दोस्तों मास्टर डिगरी, बैचलर डिगरी, सेटिविग और डिपलोमा प्रोग्राम भी इसके अंदर अविलेबल है और जो भी केंडिडेट के आए कि इससे कोर्स करना चाहता है तो दोस्तों उसको क्या आए कि कोलेज जाने के जुरूरत नहीं होती है वो कोलेज जाए बिना एक्जाम देकर क्या आए कि अपना जो केरीर है वो आ जिनको आप कर सकते हैं इसके अलावा दोस्तों बताना चाहूंगा कि इसके अंदर आप चिकिसा से रिलेटेट जो कोर्सेज होते हैं उनके अंदर भी आप अडिमिशन ले सकते हैं और आप यहां से डिपलोमा कोर्सेज भी कर सकते हैं यानि कि दोस्तों आपका जिस चीज क अंदर इंट्रेस्ट है तो दोस्तों उसके अंदर आप अडमिशन लेकर क्या है कि अपने केरियर को चाहिए उतक लेकर जा सकते हैं अडमिशन के लिए आपको क्याई कि सबसे पहले उसकोठाई करना होगा एडमिशन के लिए ये ओनलाइन आप फार्म बढ़ सकते हैं और इसकी फीस अलगई होती है जो जो कोर्सिस आप करना चाहते हैं उसके साथ सथीस भी अलगई इसकी रहती है वहीं दोस्तों डोकुमेंट्स की बात करें कि एग्डू के अंदर अटमिशन के लिए कौन कौन से डोकुमेंट की रिक्वार्मेंट रहती है तो दोस्तों वो डोकुमेंट्स होते हैं चेक्षिक योगिता के परमानपतर की फोटोकोपी, इसके लवा जाती परमानपतर की फोटोकोपी, आयो परमानपतर, अनवो परमानपतर, इसके लवा हस्ताक्षर, यानि कि दोस्तों आपके साइन स्केन की यह चाहिए होते हैं और इसके लवा स्केन की यह फोटोग्राफ आ आपके पास है तो आप उसको बीपेल प्रमान पत्तर है वो आपको चाहिए होगा इसके बाद के आए कि आप ओनलाइन पेमिट भी इसकी कर सकते हैं अगर आप इगनू के अंदर अडिमिशन लेना चाहते हैं तो दोस्तों आपको अडिमिशन लेने के लिए तो आपको रेजिस्टर यूर सेल्फ के उपर क्लिक करना होगा इसके बाद आप यूजर नेम और पासवर्ड अपने जो मुवाइल नंबर है तो उसके उपर क्याए कि आपको मिल जाएगा और जैसी आपको यूजर नेम और पासवर्ड आपको मिल जाता है तो आपको दोस्तों उसके अंदर क्याए की लोगिन कर लेना है इसके बाद आप से क्याए कि आप से कुछ जानकारी personal detail आपकी पूछी जाएगी तो दोस्तों वो सारी जानकारी अच्छे से check करके आपको उसके अंदर fill कर देना है जैसे कि personal detail, qualification, course detail ये सारी आपको fill कर देनी है उसके बाद आपको documents upload करने है जो document आपने scan करके रखे हुए है वो document आपको इसके उपर upload कर देनी है जैसी आप upload कर देते हैं उसके बाद आपको कहें कि check declaration box होता है उसके बाद वो आप पढ़के आप क्या है कि उसके चेक पे click करेंगे उसके बाद आप आगे बढ़ जाते हैं उसके बाद जो last option आता है वो payment mode का आता है तो दोस्तों उसके बाद आप payment कर सकते हैं जो कि आपने course चूज किया तो उसके साफ़ से लग लग फीस होती है तो दोस्तों उस हिसाब से क्या है कि आप जो है इससे नेट बैंकिंग या फिर करेंड एटियम से आपके payment कर सकते हैं इसके बाद आप से पुछा जाता है payment confirmation के लिए पुछा जाएगा और payment confirmation receipt है जिसमें आपकी सारी डिटेल रहती है इसके वो आप प्रिंट लेकर save करके भी रख सकते हैं और जैसी आप print and save पर click करेंगे वसी आपके सामने जो आपने form बढ़ा था वो पूरिया आपके सामने खुल कर आ जाएगा उसको आप प्रिंट और save कर सकते हैं और वहीं आप अगर इगनू में admission का आपका status क्या है वो चेक करना चाते हैं तो इसके लिए आपको क्या है कि जो website उस पर login करना होगा उसके बाद ने हो your status पर आपको click करना होगा उसके बाद इगनू admission status चेक कर सकते हैं आप इस तरह से चाहूँ है कि अगर आप किसी कारण मश्क्या है कि college वगेरा नहीं जा सकते हैं तो दोस्तों आप क्या है कि इस से open university से आप जो है course कर सकते हैं और अपने career को चाहिए तक लेकर जासे ताक कि आपकी पढ़ाई भी चलते रहे और आपका जो काम है वो भी चलता रहे तो दोस् शेयर करें होस्के तो चलों सुब्सक्राइब बनारा बोले क्योंकि हम आपके सामने ऐसी वीडियो लेकर आते रहते हैं तब तक के लिए दोस्तों जैहिंद वंदे मातरम